अब आपके सहर सागर में डाइट रेस्टोरेंट सुवीदा के साथ अनुबभी ट्रेनरों सहित जैन्स एंड लेडीज संसाइन जिम पतायाद रखें राजगाट रोड तिलीवाड सागर मदिप्रदेश आत्मा के मोक्ष और जगत के हिद के लिए जिनोंने देह धारन किया है ऐसे हमारे परम पूज्य संतगन में उनके चरणों में गुणाम करता हूं से पहली योजना मैंने कोई बनाई उसी योजना का नाम था मुख मंत्री कन्या विबाह योजना और मद्व देश की धर्दी पर हजारों साधी सरकार क्यों न करे सरकार की ड्यूटी है धर में कि बिटिया की साधी अगर माता पिता ठीक से नहीं कर सकते मैं आज बेटियों के स्विवाह बे आके मैं अपने आपको धन्य अनभव कर रहा हूं अपनी बिटियों को भांजियों को मैं आसिरवाद भी देता हूं आसिरवाद तो संत देंगे मैं तो यही कहता हूं मामा की दुआएं लेती जा जा तुझ को सुखी संसार मिले ये हमे के सहयोग से की तो इतना अनंद प्रापत हुआ मैं उसका सब्दों में बियान नहीं कर सकता लेकिन उसके बाद फिर हमने महाराजी करम सुरू किया हमारे च्छेत की जो अंदेरधन बेटियां थी उनके विबाह का मित्रों के सहयोग से और मुखमंत्री बनते ही महाराजी सबसे पहली योजना मैं ने कोई बनाई तो इसी योजना का नाम था मुखमंत्री कण्या बिबाह योजना और मद्द प्रदेश की धर्ती पर हजारों साधी सरकार क्यों न करें सरकार की ड्यूटी है धर में कि बिटिया की साधी अगर माता पिता ठीक से नहीं कर सकते तो सरकार साधी करें इसलिए मुख मंत्री करने दान योजना बनी और उसके बाद सारे संतिह बैठें उनके चरणों में मैं निबेदन करना चाहता हूँ लाडली लक्षमी ओजना बनी जिसमें तैकिया कि मद्प्रदेश की धरती पर कोई बिटिया प्यादा होगी तो वो लखपती होगी लखपती बोज नहीं बनेगी बरदान बनेगी उसमें से लाडली लक्षमी ओजना ही मैं उसमें जादा समय नहीं लगाता सबकों पता हैं मधप्रेश बालों को 44 लाख लाड़ी लख्षमी बेटियां आज मधप्रेश की धर्ती पर हैं जिनकी सिख्षा दिख्षा से लेके सारा इंतजाम भगवान की किरपा से सरकार करती है लेकिन अभी मैं माराजी से कह रहा था माराजी आज महासिवरात्ρι है सिव और सक्ती जब तक दौनों विल के ससक्त नहीं होते तब तक कल्यान कभी देश का भी नहीं होगा और संसार का भी नहीं होता इसलिए एक भाव मेरे मन में आया कि हमारी बहने ससक्त होनी चाहिए क्योंकि बहने ससक्त तो प्रदेश ससक्त प्रदेश ससक्त तो देश ससक्त और फिर हम भी तो भहिया है जब बेटियों के मामा भहे तो बहनों के भहिया भहे के नहीं भहे तो बेहनों के भईया है अब भईया साउन के मैना में एक दान आते बेहन को लिवा के ले जाते हैं या बेहन के घर आते हैं राखी बंदवाते हैं उपहार देते हैं दिल ने कहा कि तू भी तो भईया है तो तू भी तो कोई उपहार दे लेकिन मुझे लगा कि साल में एक बार देने से काम भी चलेगा और इसलिए एक योजना मैंने माराजी को बताई एक योजना और बन गई लाडली बेहना योजना अब हर गरीब बेहन जो मधपरदेश की निवासी है उनके खाते में हर मेना एक हजार रुपया डाला जाएगा साल में बारा हजार रुपया